हेलो Hindi Medium academy में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अरुण कुमार यादव और आज इस वीडियो में हम देखेंगे गणित कक्षा आठ का जो अध्याय दो है, इसके NCERT उदाहरणों का सॉल्यूशन। और इससे पहले की वीडियोस के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहां से आप उनको देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर आप मेरे दूसरे चैनल्स पे विजिट करना चाहते हैं तो यहाँ पर, ठीक है, Hindi Medium Academy वाला जो चैनल है, इसमें चैनल्स नाम का जो सेक्शन है कम्युनिटी पोस्ट के बगल में, ठीक है, यहाँ से आपको बाकी के चैनल्स के लिंक मिल जाएंगे, तो आप उन पर विजिट कर सकते हैं वहाँ से। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले उदाहरण से। देखो ये जो चैप्टर है ना पूरा मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, इस चैप्टर का पूरा बेसिक मैं आपको बता चुका हूँ, पूरी प्लेलिस्ट है इसकी, तो अगर आप देखना चाहें इस प्लेलिस्ट को, ठीक है, तो आप देख सकते हैं, आपको पूरा चैप्टर अच्छे से समझ में आ जाएगा। फिलहाल यहाँ पे अभी हम सिर्फ उदाहरण करने वाले हैं, जो आपकी नई वाली NCERT आई है उसमें जो जो उदाहरण दिए गए उनकी बात कर रहा हूँ मैं। तो उदाहरण जो एक है इसमें हमें हल करना है, ठीक है। इसमें देखो एक रैखिक समीकरण हमें दिया गया है, समीकरण में क्या क्या है, दो एक्स माइनस में है तीन बराबर है एक्स प्लस दो। तो याद करो जब मैंने आपको ये चैप्टर का बेसिक बताया था और ये बताया था कि इसको सॉल्व कैसे करते हैं, तब मैंने कहा था कि यार आप सिंपली एक काम करो, जो x वाले पद हैं उनको एक तरफ लेके आओ, ठीक है, और जो सिंपल नंबर है उनको दूसरी तरफ ले जाओ, ठीक। तो यहाँ से दो एक्स यहीं पर रहने दो, इस x को हम इधर उठा के लाएंगे, ठीक है। मैंने कहा था कि जो भी चीज़ आप इधर उठा के ला रहे हो उसके लेफ्ट में आपको निशान देखना है, नहीं इस तरफ कोई निशान नहीं, मतलब प्लस है, तो प्लस वाली चीज़ माइनस में आएगी, बराबर जो दो है इसको यहीं रहने दो, इस तीन को उस तरफ शिफ्ट करो, तो इसके लेफ्ट में देखो क्या है, माइनस, माइनस वाली चीज़ प्लस में जाती है। ये सब मैं आपको बता चुका हूँ कि माइनस वाला प्लस में जाएगा, प्लस वाला माइनस में जाएगा, गुणा वाला भाग में और भाग वाला गुणा में, ठीक है। तो यहाँ से दो एक्स में से एक एक्स घटाओ, यहाँ पे दो एक्स है, यहाँ पे एक एक्स है, तो दो एक्स में से एक एक्स गया तो एक एक्स बचेगा, बराबर दो और तीन जोड़ोगे तो पाँच हो जाएगा, तो यानी x का मान यहाँ पे पाँच आएगा, ठीक है। तो ये हो गया उदाहरण एक। अब बात करते हैं इसके दूसरे उदाहरण की। जो दूसरा उदाहरण है फिर से इसमें हमें हल करना है। देखो यहाँ पे क्या दिया गया है, पाँच एक्स प्लस सात बटे में दो और बराबर है तीन बटे में दो एक्स माइनस में है चौदह, ठीक है। अब आप क्या करो, चलो यहाँ पे भी ऐसे ही करते हैं, यहाँ पे x वाले पद एक तरफ ले आते हैं और जो सिंपल नंबर है उनको एक तरफ, तो यहाँ से पाँच एक्स अपनी जगह रहेगा, ठीक है, ये देखो अपनी जगह है। इस तीन बटे दो एक्स को उठा के इधर लाएंगे तो इसके लेफ्ट में देखो कोई निशान नजर नहीं आ रहा, मतलब प्लस है, तो प्लस वाली चीज़ माइनस में आएगी, बराबर वहाँ पर क्या बचा हुआ है माइनस चौदह, और ये प्लस का सात बटे दो उधर जाएगा माइनस में, प्लस वाली चीज़ माइनस में जाएगी।
ठीक है, अब इसको हमें सॉल्व करना है। सॉल्व कैसे करोगे, देखो इनका या तो आप एलसीएम लो या फिर अगर इसके नीचे एक हो तो एलसीएम एलसीएम लेने की जरूरत नहीं है। सीधा सा ट्रिक है कि इसको इससे गुणा कर दो, दो गुणा पाँच दस, यानी दस एक्स माइनस में तीन एक्स और सबके नीचे दो आ जाएगा। क्योंकि देखो यार, अगर मैं ऐसे लेता, यहाँ पे एक लिखता, फिर एक और दो का एलसीएम दो आता, एक का पहाड़ा दो बार जाता, दो गुणा पाँच तब भी करना पड़ता दस। तो इसीलिए जब नीचे एक हो तो सीधा सीधा इसको इससे गुणा कर देते हैं, वही आंसर आता है। ठीक है, और जो नीचे था वो सबके नीचे आ जाएगा। इसी तरह से यहाँ पे आ जाओ, ठीक है, चाहो तो आप एक लिखो, फिर ऐसे लघुत्तम लो इसका, या फिर सीधा सीधा दो गुणा में कितना यहाँ पर चौदह, तो चौदह दूनी अट्ठाईस, तो माइनस अट्ठाईस और माइनस सात यहाँ पहले से है, बटे में कितना आ गया दो। ठीक है, इसके बाद हम क्या करेंगे, देखो इस दो से ये वाला दो काट दो, दो एकम दो, दो एकम दो। ठीक है, काटने के लिए आपको याद रखना है, आप तभी काटना जब ये सबके डिवाइड में है तो वो भी सबके डिवाइड में हो। मतलब ऐसा ना हो जैसे मान लो यहाँ पे तो दस एक्स माइनस तीन एक्स बटे में दो हो, और उस तरफ मान लो अगर ऐसा हो एक्स प्लस में पाँच बटे दो, तब ये दो से दो नहीं काटोगे, तब इस दो से दो काट दोगे गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये सिर्फ पाँच के नीचे लिखा हुआ है, ये पूरे के नीचे होगा तभी हम काट सकते हैं, याद रहे। ठीक है, तो ये हो गया। अब देखो दस एक्स में से तीन एक्स गया, सात एक्स बचेगा बराबर। देखो निशान दोनों के एक जैसे हैं, जब एक जैसा निशान हो तो जोड़ा जाता है, अट्ठाईस और सात पैंतीस, निशान वही रहेगा। ठीक है, यहाँ से x बराबर क्या होगा, माइनस का पैंतीस अपनी जगह है, सात जाएगा भाग में। क्यों भाग में गया, देखो सात और x चिपका के लिखे हुए हैं, चिपका के लिखने का मतलब है इनके बीच में गुणा हो रही है, सात गुणा x है तो गुणा वाली चीज़ भाग में जाती है। ठीक, तो सात एकम सात, सात का पहाड़ा पाँच बार पढ़ा पैंतीस, तो x का मान आ गया, देखो यहाँ माइनस और ये पाँच, यानी माइनस पाँच। ठीक, ये भी हो गया। अगला सवाल देखो, अगला सवाल फिर से हमें हल करना है। यहाँ पे कितना है, छः एक्स प्लस में एक बटे में तीन बराबर है, ठीक है यहाँ प्लस भी है, प्लस एक बराबर है एक्स माइनस तीन बटे में छः। अब देखो, आप तीन से छः को नहीं काट सकते आप, क्यों नहीं काट सकते, क्योंकि ये छः सबके नीचे है, लेकिन यहाँ पर देखो ये इस एक के नीचे तो तीन नहीं है ना, सिर्फ इतने के नीचे तीन है, इसीलिए अभी नहीं काट सकते। तो हम क्या करेंगे, देखो यहाँ लिखा छः एक्स प्लस एक, तीन की एक से गुणा कर दी, तीन गुणा एक तीन, अब सबके नीचे तीन आ जाएगा, बराबर एक्स माइनस तीन बटे में क्या है छः। अब नीचे वाले से नीचे वाला कट जाएगा, एक इस तरफ एक उस तरफ, या फिर इसको अभी इधर ले आते हैं तब ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि तीन से छः तो कट ही रहा है। तो एक काम करो छः एक्स, अगर आपको ऐसे अजीब लग रहा है तो तीन और एक चार, ठीक है, बटे में कितना है तीन, ये जो नीचे वाला छः था ना ऊपर उठा के ले आओ, वहाँ कितना बचेगा एक्स माइनस तीन। ठीक है, जो नीचे वाला छः था ये ऊपर यहाँ गुणा में आ जाएगा। ठीक है, आप काट लो यार, तीन एकम तीन, तीन दो नीचे, यही मैं कह रहा था कि यहाँ से भी काट सकते थे, तीन एकम तीन, तीन दो नीचे, दो गुणा में आ जाता, वही बात पड़ी खैर। ठीक है, अब देखो दो है ब्रैकेट के बाहर, मतलब ये सबको गुणा करेगा, पहले दो गुणा में छः एक्स यानी बारह एक्स हो जाएगा, फिर दो गुणा में चार यानी कि आठ हो जाएगा, बराबर में क्या बचा हुआ है एक्स माइनस तीन। ठीक है, तो यहाँ से बारह एक्स अपनी जगह, ये वाला एक्स के लेफ्ट में देखो प्लस है, प्लस वाली चीज़ यहाँ माइनस में आएगी, बराबर माइनस तीन अपनी जगह, ये प्लस आठ उधर माइनस में जाएगा। बारह में से एक एक्स गया, ग्यारह एक्स बचे, माइनस आठ माइनस तीन माइनस का ग्यारह। अब देखो एक्स और ग्यारह चिपका के लिखे हैं, मतलब ये जो ग्यारह है ये भाग में जाएगा, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह, यानी कि माइनस एक बटे एक यानी माइनस एक, ये भी हो गया। ठीक, इसी तरह से इसका अगला उदाहरण देखो। अगले उदाहरण में एल एच एस में कितना है पाँच एक्स माइनस दो, फिर ब्रैकेट में क्या है दो एक्स माइनस सात बराबर यहाँ देखो दो तीन एक्स माइनस एक प्लस में क्या है सात बटे में दो। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, चलो यार पहले ना ब्रैकेट खोल लेते हैं। देखो पाँच एक्स माइनस दो को अंदर गुणा करना है, दो दूनी चार, तो प्लस माइनस माइनस चार एक्स, फिर ये माइनस माइनस प्लस होता है, गुणा हो रही है यहाँ पे याद रखना क्योंकि गुणा हो रही है, तो माइनस माइनस प्लस दो गुणा में सात यानी चौदह बराबर दो गुणा में तीन यानी कि छः एक्स, फिर दो गुणा में माइनस एक, तो यहाँ कुछ नहीं है तो प्लस है, तो प्लस माइनस माइनस यानी कि माइनस दो गुणा एक दो, प्लस में कितना है सात बटे में दो। अब देखो जरा पहले एक्स पे ध्यान दो, कहाँ कहाँ एक्स है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे, पाँच एक्स में से चार एक्स गया, एक एक्स बचा, और ये जो छः एक्स था इधर आ गया माइनस में, एक्स का काम खत्म। अब नंबर की बात करते हैं, जो ये नंबर है ऐसे उतार दिया, माइनस दो प्लस में सात बटे दो, ये जो प्लस का फोर्टीन है ये उधर जाएगा माइनस में, यानी माइनस फोर्टीन। तो छः एक्स और एक एक्स है, निशान अलग अलग क्योंकि ये प्लस का है, कोई निशान नहीं दिख रहा मतलब ये प्लस का है, तो यहाँ पे कितना कुछ नहीं दिख रहा मतलब एक है, तो छः में से एक गया पाँच एक्स, ठीक है, कितना आएगा पाँच एक्स। अब पाँच एक्स के निशान क्या लगाएं हम यहाँ पे, प्लस या माइनस, वो सोचने वाली बात है। तो याद रहे जब निशान अलग अलग होते हैं, जैसे यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है, तो जिसमें से घटाया है उसका निशान लगाते हैं। छः में से एक गया पाँच, यानी छः के आगे निशान क्या है माइनस, तो यहाँ माइनस आएगा। इधर आ जाओ, देखो यहाँ पे आप क्या करो, इसके नीचे कुछ नहीं तो एक है, इसके नीचे भी एक है, यानी इन दोनों को पहले जोड़ लो क्योंकि निशान एक जैसे तो जुड़ जाएगा। चौदह और दो सोलह, माइनस का सोलह हो गया, प्लस का सात बटे दो बचा रहेगा। यहाँ पे बचा हुआ है माइनस का पाँच एक्स, अब देखो फिर से वही दो गुणा में सोलह यानी बत्तीस, माइनस भी है साथ में यानी माइनस बत्तीस, प्लस में सात बटे में कितना है दो। अब क्या होगा, निशान अलग अलग है, ये प्लस का है ये माइनस का है, तो घटाएंगे भाई। बत्तीस में सात गया पच्चीस, निशान किसका, जिसमें से घटाया, बत्तीस में से घटाया, इसके नीचे देखो क्या लेफ्ट में मतलब माइनस, तो माइनस का पच्चीस, माइनस से माइनस काट दो, यहाँ x बराबर क्या हो जाएगा देखो पच्चीस बटे में दो अपनी जगह रहेगा, ये जो पाँच ऊपर था वो नीचे आ जाएगा, यानी कि पच्चीस डिवाइड बाई पाँच, दो के तो गुणा में है लेकिन पच्चीस के तो भाग में है ना, ठीक है। तो देखो पाँच एकम पाँच, पाँच गुणा पाँच यानी पच्चीस, तो x का मान कितना हुआ, ऊपर पाँच नीचे दो, यानी पाँच बटे दो। तो जो आपकी नई वाली NCERT है ना उसमें यही चार उदाहरण हैं, तो ये चार उदाहरण मैंने आपको करा दिए। बाकी NCERT की जो एक्सरसाइजेस हैं, प्रश्नावली हैं, उनका लिंक इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आप वहां से देख सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.